नमस्कार दोस्तों, बलुचिस्तान की पीम नहीला कादरी जो इंडिया में 2016 से लेकर के अभी तक एक जायल में जी रही थी, उन्होंने अल्टिमेटली हाइस्ट पीच राइज किया और रिक्वेस्ट किया इंडिया से कि आप हमारी क्रेडिबल भॉइस को उनाइटेड नेश जो कि वो इस एडिया से क्रॉस करते हुए ग्वादर पोर्ट को मिला रहा है, तो काफी कुछ है यहाँ पे जानने के लिए, यहाँ पे सबसे पहले हम न्यूज देखेंगे कि बालुचिस्तान प्यामी निग्जाइल, शिक्स इंडिया सपोर्ट एट युएन, फूर फ्री इसलिए जो प्राइम निश्टर मोदी से नाईला कादरी ने इस टाइम पे राइश किया है यह कोस्चन, तो यह बहुत ही राइट फ्रेम पे है, और बहुत ही राइट टोन के साथ है, और इंडिया को इसे राइश करना चाहिए कि नहीं, तब तक आप कमेंट बॉक्स में लिखे, उससे पहले हम देखते हैं यहाँ पे इस मैप को, जो आप इस मैप को देखोगे तो population wise यहाँ पे आपको काफी कम लोग दिखेंगे, लेकिन अगर आप area को देखोगे न तो यह 44% area है पाकिस्तान का, जिसके बज़े से पाकिस्तान के लिए important हो जाता है, area wise दिन यह यहाँ पे mineral resources हैं, एंड उसके बाद, चाइना का CPEC Economic Belt Road Initiative पार हो करके ग्वादर पोर्ट में यहाँ पे मिलता है, अब यहाँ पे जब तीनों चीज़े आती हैं तो यहाँ पे बहुत मुस्किल हो गया नईला कादरी जैसे लोगों के लिए, जो कि अपने country को freedom दिलवाना च जादा हो रहा है, जिसके बज़े से लोकल पीपल है ना, उनकी income पहले से देखी जएए कि बहुत कम हो चुकी है, और यही कारण है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा arms उठा रहे हैं, जब आप बलोचिस्तान के बारे में सोचते हो गए, तो यह एक fourth province है पाकिस्तान का जो लोग होते हैं, उसके साथ जैसा कि मैंने आपको बता है, यहाँ पे natural gas and oil बहुत ज़्यादा है, और जिसको explore करना चाहता है, पाकिस्तान चाइना की मदद से, अब जब चाइना यहाँ पे explore करेगा, तो आप जान सकते हो, कि वो किस level पे करने वाला है, यहाँ पे पूरी तर का area देख सकते हो, और बालुचिस्तान का area देखो, पाकिस्तान से अगर बालुचिस्तान को निकाल दिया गया, तो बस उनके पास यही बच जाएगा, और eventually उनका जो sea route होगा, वो बहुत कम हो जाएगा, विकॉज यह पूरा का पूरा sea route बालुचिस्तान के country के अंदर जात है, विकॉज चाइना अपने लेवर को ले आता है, और उसके साथ, लेवर लाने के साथ, जो economic drain है, वो बहुत जादा हो रही है, विकॉज इस area में जो भी लोग पहले कमाते थे, अब या तो चाइना, या फिर जो बचता है, वो पाकिस्तान उठा लेता है, और यहाँ पे यह जो belt road initiative है, वो हमारे पाकिस्तान occupied का स्मीर के थूँ तो जाता ही है, उसके बाद यह यहाँ पे ग्वादर पोर्ट पे आके मिल रहा है, और यह एक gateway हो जाता है, चाइना के लिए अंदर आने का, अब जब आप world map देखोगे न, तो आपको दिखेगा कैसे अच्छली अर इंडिया करता है, बाइ नेकलास आप डायमेंड, चाभार पोर्ट को बना खरके इरान में, लेकिन जब जब यह पोर्ट देखोगे न, तो यह बहुत ही बड़ा है, और यह नैच्रल हार्वर है, जिसके बज़े से यहाँ पे आसानी से सिप्स आ सकती है, और एक economically well developed हो सकता में ले भी नहीं जाते हैं, तो पाकिस्तान का economic benefit तो यहाँ पे रही जाता है, उसके साथ, चाइना का जो strategic gain थाना, वो already successful हो चुका है, तो उसी पे अब ज़्यादा वो काम कर रहा है, और Chinese military भी वहाँ पे suppression स्टार्ट कर चुकी है पाकिस्तान के साथ, तो आगे बढ़ने से उनकी proactive role की ज़रूरत है, जो लाकिले से बोला था, उस पर अमन करने की ज़रूराजबी भारत पे इतना आतक है, वो ना-पाकिस्तान से ही आ रहा, जो ना-पाकिस्तान है, उसने बलुचिस्तान जो एक आज़ाद मुल्क था, उस पर कब्दा किया, पहुँच बेच कर, और इस पाजी हमले से जो बलुचिस्तान में इस वक्त फालत है, वो यह है कि बलुचों को एक ऐसे मार रहे हैं, काट रहे हैं, बलाकार है, मूँथ मार है, घर जला रहे हैं, पाग जला रहे हैं, पानी में जहर मिला रहे हैं, और बिल्डॉसर्स लाकर गाउं के गाउं जो है, तो यहाँ पर आपने देखा कैसे उन्होंने एक्स्प्रेंड किया विकॉज ये न्यूज आलोवर वर्ल्ड मीडिया में पहुंचती नहीं है विकॉज उसे पाकिस्तान और चाइना दोनों मिल करके दवा दे रहा है वहीं पर पाकिस्तान के फोर्स की जान गई है और यहीं कारण है कि यह बोला जाता है कि अगर आप अपने बैक्यार्ड में स्नेक पालोगे तो आपको भी काटे गा तो पाकिस्तान जिस टेरिडिजम का यूज कर रहा था भी खुद उसका सिकार हो चुका है विकॉज यहाँ पे लोगों के उपर जो एक्रोसिटीज वी और एकनोमिक बेनिफिट कम हो गए तो लोगों ने आर्म्स उठा लिया और उस आर्म्स को एगेंस्ट पाकिस्तान यूज किया है जो कि आपको इस न्यूज में दिख रहा है उसके साथ जो आप देखोगे बियारे का निरेटिव एक्चुली बालुचिस्तान के लोगों के अंदर क्या है तो आल अवर वर्ल्ड को पता है विकॉज वहाँ पे प्रोटेस्ट के साथ आल अवर वर्ल्ड मीडिया में भी यह आया है तो यहाँ पे उसके साथ जो हम देखेंगे न अपराइजिंग इन बालुचिस्तान और यह स्टार्ट होटा है 1947 से जब बिटिस ने इंडिया को छोड़ा तो जमू एन कस्मीर के साथ बालुचिस्तान भी एक एरिया थो जाए 1947 में बिटिस ने बोला कि आप या तो इंडिपेंडेंट रह सकते हो या फिर पाकिस्तान या फिर इंडिया को जॉइन कर लो लेकिन उन्हों ने बोला कि हम इन दोनों कंट्रीस को जॉइन नहीं करेंगे और अज ए इंडिपेंडेंट कंट्री रहने वाले हैं इनका एडिया बहुत जादा था लेकिन पाकिस्तान ने इस चीज का फाइदा उठा करके एक साल बाद अपने ट्रूप्स को भेज दिया इस इलाके में जमू एन कास्मीर के तरह जहां पे पाकिस्तान उक्यूपाइड कास्मीर आपको दिखता है और 1948 में इस इलाके को कबजा लिया और वहाँ पे उन्होंने ये किया Military and Political Diplomacy के थूँ विकॉज वहाँ पे जो कुछ मुस्लिम लोग थे उनको उन्होंने भरका करके Leadership को अपने तरफ ले लिया और उसके बाद Military को भेज़ दिया जिससे वो पूरा एडिया उनका हो सके उसके बाद यहाँ पे Human Rights violation विये जैसा कि आपने देखा निला कादरी ने तरीके से बता है कि वहाँ पे किस तरह के के Internal Affairs में नहीं बोलता है और हमने 2016 से पहले बालचिस्तान का नाम नहीं दिया था लेकिन जब 2016 में पाकिस्तान ने अपने Parliament में एक law लाया और कस्मीर को एज़ फूफ प्रोभिन्स अपना घोसित कर दिया तब इंडिया ने ड्रेक्टली भॉइस राइज के 2016 में और ये बोला कि बलोच और गिलगिट के लोगों को आजादी मिलने चाहिए पाकिस्तान के एट्रोसिटी से और उनके इंडिपेंडेंस दे के स्पीच जो कि 2016 में प्राइम निश्टर मोधी ने दिया उससे ये बात लाल किला में उन्होंने किया था जिससे आप सोच सक जब आपने लाल किला से बोला था तो ये टाइम आ चुका है कि इंडिया को अपना पॉलिटिकल कमेंट पूरा करना चाहिए और फ्री करवाना चाहिए बलचिस्तान को यहां पर जब हम सीपी इसी को देखते है न तो उसके साथ पाकिस्तान का आपको पता होगा कि उन्हों सी से ताकि वो डिरेक्टली वहां से आ सके उनका स्टैजी पूरा हो सके और वो कहीं ने कहीं कम्प्लीट हो चुका है लेकिन पाकिस्तान का नेरेटिव यहां पर पूरी तरह से फेल हो रहा है और वो कनेक्ट करना चाहते हैं इस एरिया को हाईवेज के साथ रेलवेज और पाइप लाइण को कनेक्ट करने के साथ है तो सिर्फ शिर्फ से कार्गो लाने के यूज नहीं होगा इवेंचूली यहां पे mineral resources को निकालने के लिए चाइना बहुत ही ज्यादा यूज करने वाला है जिसके बज़ए से उस एरिया में future में जाकरके कुछ नहीं रहपाएग कि इंदिया बहुत ही widespread protest करेगा बालचिस्तान की freedom के लिए तो आप क्या सोचते हो जरू बताईए कमेंट बॉक्स में बालचिस्तान को freedom मिलनी चाहिए कि नहीं तब तक के लिए thank you for watching keep striving for knowledge